चोटे कपड़े पहनने को अपनी आजादी से जोड़कर बताने वालों के लिए ये खबर बेहत जरूरी है धार्मिक स्थलों को भी पिकनिक स्पोर्ट बनाने वालों और भड़कीले कपड़े पहन कर जाने वालों पर मंसा देवी मंदिर प्रबंधन ने नकेल कसनी शुरू कर दी है चंडिगट से सटे पंचकुला के शक्तिपीट मंसा देवी मंदिर परवंधन ने मंदिर की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए ऐसा फैसला लिया है जिसकी खूब चर्चा हो रही है दरसल मंसा देवी मंदिर पूजा इस्थल बोड ने चोटे कपड़े पहन कर मंदिर में आने वालों की एंट्री अब से बंद कर दी है विशेश तोर पर लड़कियों के शोट्स पहन कर आने की शिकायत मंदिर प्रवंधन को लगातार मिल रही थी मंदिर की मर्यादा और संसकारों को ध्यान में रखते हुए ही अब शोट्स यानि की छोटे कपड़े पहन कर आने वालों पर रोक लगाने का निर्णे लिया गया है मतला हमारे जो बच्चों के लिए और इंस्ट्रक्शन दिये गया है कि यहां पर धरम की मर्यादा और हमारी जो संस्कृत ही है उसका पालं किया जाए और ड्रेस को मर्यादा मंदिर की मर्यादा को देखते हुए ड्रेस पैन की मदल फूल ड्रेस में होना चाहिए शॉट्स मंदिर पूजा इस्थल बोड की सचिव शार्दा प्रजापती ने उन लोगों को भी जवाब दिया जो कप्रों से सोच पर फर्क ना पढ़ने की दोहाई देते हैं सचिव शार्दा ने साफ का है कि अगर गुरुद्वारों में आप सिर तक धकर जा सकते हैं तो मंदिर में पूरे कपड़े पहन कर क्यों नहीं आ सकते जो सोचते हैं उन्हें तो कपड़ों से सोच पे नहीं पढ़ता लेगि सभी की मान सिकता एक जैसी नहीं होती है मंदिर में कोई भावना लेके आये हैं और उनकी इस तरह की ड्रसेस देखके अगर किसी को अब्जिक्शन भी है हमारे पास भी आये थे कि चोटे कपड़े अकसर विवादों और चर्चाओं का केंद्र बिंदू रही हैं कभी राजनेताओं की टिपडियां तो कभी संसद में उठे इस मुद्धे पर कई बार बहस भी हो चुकी है बहुत से चोटे कपड़ों को चोटी सोच से भी जोडते हैं और कई लोग इसके समर्थन में भी रहते हैं लेकिन अब मंदिर में छोटे कपड़े वर्जित करने पर आप क्या सोचते हैं अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर दें हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद